जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इस पूरे टेंस का जो निचोड़ है, जो बहुत ज़रूरी है समझने के लिए, इसको आप ज़रूर देखें। हर हालत में जो काम पहले हुआ है उसमें past perfect और जो काम बाद में हुआ है उसमें पास्ट इंडिफिनिट टेंस आता है। हेलो दोस्तों, मैं हैदर अली, आप सभी का स्वागत है क्लाइमेट इंग्लिश पर। दोस्तों, आज हम जिस टेंस की चर्चा करेंगे वो past perfect tense है, जो पूरे टेंस में कंफ्यूजन पैदा करने वाला एक टेंस है, एक और दूसरा है। आज पहले वाले की चर्चा की जाएगी। तो हम देखते हैं इसमें क्या क्या रूल होता है। past perfect tense, भूत परफेक्ट माने पूर्ण और टेंस तो काल, पूर्ण भूतकाल पॉजिटिव जो सकारात्मक है। हम इसमें सबसे पहले यही देख लेते हैं इसमें क्या होता है। The bell had rung before I reach the school, मेरे स्कूल पहुंचने से पहले घंटी बज चुकी थी। इसमें दो तरीके का काम हो जाता है। The bell had rung before I reach the school, इसमें दो सेंटेंस है, उपवाक्य है। हम दूसरा देखेंगे, the tree has fallen before the storm came, आंधी आने से पहले पेड़ गिर गया था। तो इसमें कौन सा रूल किसके साथ में लगना है और किस तरह इसकी पहचान की जाती है, कौन कौन सा टेंस इस्तेमाल किया जाएगा, कौन सी क्रिया होगी, हम इसकी आज चर्चा करेंगे। और वीडियो पूरा देखें, इससे आपकी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। ध्यान दीजिए, इन वाक्यों में दो कार्यों का होना पाया जाता है। पहला रूल क्या है? इन वाक्यों में दो कार्यों का होना पाया जाता है। एक कार्य पहले हो जाता है और दूसरा कार्य बाद में होता है। एक कार्य पहले हो जाता है और फिर दूसरा बाद में। तो जो कार्य पहले हुआ वो उसमें past perfect आता है, जो कार्य पहले होता है उसमें past perfect आता है। अब हमें देखना है इसकी पहचान। क्रिया के अंत में चुका था, चुके थे, चुकी थी आदि आता है। क्योंकि ये पास्ट है इसलिए थे जरूर आएगा, परफेक्ट है इसलिए काम हो चुका है, पूरा पूर्ण हो गया है तो चुका आएगा। क्रिया के अंत में या और उसके पीछे था, थी, थे आता है। जैसे वो गया था, गया था यानी या आ गया और था, थी, थे, था, थी, थे, ये जो है पास्ट की निशानी है, जो काम पूरा हो गया है। अब हम इसमें नियम देखते हैं। यह टेंस दो उपवाक्यों में पूर्ण होता है। यह टेंस दो उपवाक्यों में पूर्ण होता है। पहले पहले समाप्त होने वाले कार्य में हैड तथा क्रिया की थर्ड फॉर्म आती है। बाद में समाप्त होने वाले कार्य में क्रिया की सेकंड फॉर्म आती है। बाद में समाप्त होने वाले कार्य में क्रिया की सेकंड फॉर्म आती है। सेकंड फॉर्म आने का सीधा मतलब है वो पास्ट इंडिफिनिट है। जो लोग वीडियो देख चुके हैं, जो जिनको इसकी जानकारी हो चुकी है, वो आराम से समझ सकते हैं। इस टेंस का निर्माण इस प्रकार होता है, past perfect tense plus before plus past indefinite tense. ये जो है इस पूरे टेंस सेंटेंस का स्ट्रक्चर है, जो हम इसमें अब पूरा देखेंगे एक तरफ से। The bell had rung, the bell had rung, घंटी बज चुकी थी। Before I reach the school, जब मैं स्कूल पहुंचा उससे पहले।
ठीक है, बिफोर पहले घंटी बज चुकी थी। I reach the school, जब मैं स्कूल पहुँचा था घंटी बज चुकी थी। The tree had fallen before the storm came, आंधी आने से पहले पेड़ गिर गया था। The tree had fallen, ये पहले हुआ है तो पेड़ गिर गया था। The tree had fallen before the storm came, आंधी आने से पहले, जब आंधी है उससे पहले। I had seen this place before, मैं यह स्थान पहले देख चुका हूँ। I had seen this place, मैं यह स्थान पहले देख चुका हूँ, before. I had heard this news before, मैं यह खबर पहले सुन चुका हूँ। I had heard, I helping verb had है, हैड मतलब पास्ट में आएगा, हर्ड थर्ड फॉर्म यानी परफेक्ट है, और दिस माने इसका न्यूज तो बिफोर उसी लिए लगा दिया। बिफोर यह है कि समझने के लिए, मैं यह खबर पहले सुन चुका सुन चुका हूँ। These students went to school, these students went to school, these students went to school, वो बच्चे स्कूल जा चुके थे। आफ्टर हैड रेंड, ठीक है, बारिश होने के बाद, आफ्टर हैड रेंड, बारिश पहले हुई थी, स्कूल बाद में गए थे बच्चे, ठीक है, बारिश होने के बाद में विद्यार्थी स्कूल चले गए थे। These students went to school after had rain, बारिश होने के बाद ये विद्यार्थी स्कूल चले गए थे। Ram went to home, Ram घर चला गया था, राम घर चला गया था। Ram went to home, Ram घर चला गया। After he had done the work, काम करने के बाद वो घर चला गया था। तो इसमें जो है बहुत कंफ्यूजन होती है, आप हमेशा ध्यान रखें जो काम पहले हुआ है किसी भी हालत में, जो काम इस टेंस में past perfect tense पॉजिटिव में जो काम पहले हुआ है उसके साथ पास्ट परफेक्ट का रूल लगेगा, जिसमें सब्जेक्ट होगा और पास्ट है तो हेड लगा देंगे, क्रिया की थर्ड फॉर्म आएगी, इस तरह से हो जाता है। इसमें कोई डाउट नहीं है, जो काम पहले हुआ है वो पास्ट परफेक्ट होगा और जो काम बाद में हुआ है वो जो है पास्ट इंडिफिनिट है। बस इतना ही से हमें याद रखना है। वो आफ्टर लगाते हैं या बिफोर लगाते हैं उससे हमें कोई मतलब नहीं है। कभी कभी यह टेंस दो उपवाक्यों में नहीं आता, एक वाक्य अंडरस्टूड छिपा रहता है, एक वाक्य छुपा रहता है। जैसे I had heard this news before, मैं यह खबर पहले सुन चुका हूँ। I had heard this news before, मैं यह खबर पहले सुन चुका हूँ। और दूसरा क्या है, जैसे I had seen this place before, मैं यह स्थान पहले देख चुका हूँ। इसमें जो है दूसरा वाक्य छिपा हुआ है। और हम नियम देखते हैं, नोट, कभी कभी बिफोर का प्रयोग ना होकर आफ्टर या व्हेन का प्रयोग होता है, अर्थात Past indefinite tense, after या व्हेन, फिर past perfect tense. हम इसमें देखते हैं, जैसे ये आफ्टर वाला है, these students went to school, तो these students went to school after it had rained, after it had rained, it होता है रेन के लिए, आफ्टर it had rained, बारिश होने के बाद विद्यार्थी स्कूल चले गए थे। Ram went to home, Ram घर चला गया था। Ram went to home after he had done the work, कार्य करने के बाद राम घर चला गया था। कार्य करने के बाद राम घर चला गया था। तीसरा नियम देखते हैं, तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है इस पूरे टेंस का जो निचोड़ है, जो बहुत ज़रूरी है समझने के लिए, इसको आप ज़रूर देखें। हर हालत में जो काम पहले हुआ है उसमें past perfect और जो काम बाद में हुआ है उसमें पास्ट इंडिफिनिट टेंस आता है। ये इतना पूरे इसका सार है, हम इसको दिखा देंगे। और तीसरा जो है, इससे पहले बताया थे, इस टेंस का प्रयोग, इस टेंस का निर्माण इस प्रकार होता है, past perfect tense, before और पास्ट इंडिफिनिट टेंस। अब हमें देखना है कि past perfect कहाँ पहले लगेगा और कहाँ बाद में लगेगा, तो हम इसकी चर्चा करेंगे। The bell had rung, the bell had rung before I reached the school, मेरे स्कूल पहुंचने से पहले घंटी बज चुकी थी। यानी अगर कहीं बिफोर लगाया गया है तो past perfect पहले हो जाएगा। फिर देखते हैं the tree had fallen, क्योंकि ये थर्ड फॉर्म है और ये हैड जो है पास्ट की जो है निशानी है जो परफेक्ट में आता है, तो हम क्या करेंगे, the tree had fallen before the storm came, आंधी आने से पहले पेड़ गिर गया था। यानी past perfect जो है पहले लगेगा आप बिफोर वाले में। I had seen this before, I had seen this place before, ये तो अंडरस्टूड वाला है, दो हमें छोड़ देते हैं। अब दो हमें देखना है बाद वाला, these students went to school after it had rained, हमें कौन सा देखना है, अब हमने इसको आफ्टर लगेगा तो पास्ट इंडिफिनिट टेंस पहले हो जाएगा, यदि आफ्टर लगेगा तो पास्ट इंडिफिनिट टेंस पहले हो जाएगा, फिर आफ्टर होगा या व्हेन होगा, फिर past perfect होगा। हम उसी रूल को और देखते हैं आगे। These students went to school, विद्यार्थी स्कूल चले गए थे। आफ्टर it had rained, बारिश होने के बाद, बारिश होने के बाद विद्यार्थी स्कूल चले गए थे। हम और देखेंगे आगे, Ram went to home, Ram घर चला गया था। राम वेंट टू होम, घर चला गया था। After he had done the work, कार्य करने के बाद, काम करने के बाद राम घर चला गया था। ये जो इस ट्रांसलेशन का नियम होता है उसमें से एक टेंस है past perfect जो कंफ्यूजन वाला होता है। आप वीडियो पूरी देखें, आपकी जितनी भी कंफ्यूजन है वो दूरी हो जाएगी। इसमें जितना हो सकता है उतना अच्छा से नियम समझा दिया गया है और इसमें कोई ज़्यादा डाउट नहीं है। बस जो सबसे अहम रूल है।
महत्वपूर्ण, हर हालत में जो काम पहले हुआ है उसमें पास्ट परफेक्ट और जो काम बाद में उसमें पास्ट इंडिफिनिट टेंस आता है। आपको इसी को याद रख के कर लेना है और इसके बाद में हम इसका नेगेटिव और इंटरोगेटिव फॉर्म बनाएँगे। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर दें और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को साथ शेयर करें। वीडियो देखने के लिए thank you.